ज्योतिष, अंक ज्योतिष, वास्तु का ज्ञान, आपकी सभी समस्याओं का समाधान हमारे YouTube channel Sadhna astro पर।
तो वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आप धनतेरस के दिन घर में खरीद के ला सकते हैं, जिनसे आपकी समृद्धि बढ़ेगी और आपका जीवन सुखमय और प्रॉस्पर्टी से भर जाएगा। ऐसी कौन कौन सी वस्तुएं हैं और वो कौन सी वस्तु है जिसको कि हम ना खरीदें। अगर हम खरीद के ले आएँ तो हमारी उन्नति समृद्धि में बाधा आएगी। कोई ऐसी वस्तु भी हो सकती है क्या? तो सबसे पहले बात करते हैं कि दीपावली के दिन अगर आप उससे पहले जो धनतेरस आती है उस धनतेरस वाले दिन क्या खरीद के लाएं। सबसे पहले बताया जाता है कि अगर आप चांदी का बर्तन खरीदते हैं तो अति उत्तम कहलाता है, और अगर चांदी का बर्तन बड़ा नहीं खरीद सकते तो छोटा खरीद लें। गिलास खरीद के ला सकते हैं, कटोरी खरीद के ला सकते हैं, चम्मच खरीद के ला सकते हैं। और अगर कोई और बड़ा बर्तन खरीदना चाहते हैं तो आप लोटा खरीद के ला सकते हैं। और इससे ही बड़ा कोई खरीदना चाहते हैं तो आप चांदी का एक चौकी खरीद के ला सकते हैं, जिस पे कि अपने घर में जो आपके भगवान हैं उनको विराजमान करके उनकी आप पूजा करें दिवाली वाले दिन, तो आपको दिन दूना और रात चौगुना फल मिलता चला जाएगा। आपकी समृद्धि बढ़ती चली जाएगी, आपके धन ऐश्वर्य और वैभव में वृद्धि होती जाएगी। परंतु दीपावली के दिन कोई लोहे, जो दीपावली से पहले धनतेरस आती है उस दिन धनतेरस वाले दिन लोहे की कोई भी वस्तु आप ना खरीदें, क्योंकि लोह जो है यमराज का रूप होता है और उसको खरीदने से आपकी समृद्धि में बाधा आएगी या रुकावटें आनी शुरू हो जाएंगी। तो उस दिन उसको कतई ना खरीदें। जो भी चीज़ खरीदें, अगर आप धातु खरीदना चाहते हैं तो अगर, अगर आप चांदी नहीं खरीद सकते तो आप पीतल खरीद सकते हैं, पीतल नहीं खरीद सकते तो कुछ और खरीद लें, पर लोहा नहीं खरीदना उस दिन। धन्यवाद दर्शकों।